आप सभी का स्वागत है संलाइन क्लासेस में और हम अधिगम की स्रंखला को आगे बढ़ा रहे हैं और आज हमारा जो विश्य है वो है टॉल मैन का चिन अधिगम सिंधान्थ बहुत ही महत्रपूर्ण है और आज इसकी सुरवात करते हैं इन्होंने प्रतीकों को अधिगम का म दिगम तॉल मैन द्वारा पतिपात्त सेकने के सिधान्थ की अनुसार शीक ने की क्रिया में उद्देश का विशेस महत्र है और उनका विचार है कि प्रानी की सभी क्रियाएं उद्देशपूर्ण या पुर्योजन पूर्ण होती हैं इस इधान के अनुसार सीखने वाला उद्देश्यों की प्राक्ति के लिए प्रतीकों का अनुसार करता है और विशावस्तु में अर्थ सीखने का प्रयास करता है यहाँ देखिए दो पैरा हैं और दोनों में एक बात बताई गई है कि जो करिया होती है वो उद्देश्य पूर्ण होती है और प्रतीकों के माध्यम से होती है प्रतीक का मतलब होता है ऐसे साइन जिससे हम अपने कार को एक उद्देश्य पूर्ण लक्ष तक पहुंचा सके हैं चलिए टॉलमेन के विचार से पुरसकार, दंड, अनुवंधन वे प और और अनुवंधन मतलब उद्दिपक को देखकर वो किस प्रकार का कार कर रहे हैं तो ऐसे जो कार होगे वो उद्देश्य पूर्ण होगे और वो खुद चुनेगा कि हमें ये कार करना है या नहीं करना है अर्थात अधिगं जो है वो यहाँ पर अब्यक्तरूत में रहत है मतलब अगर मैं आपको एक उताहण दूँ छोटा सा कि खूब सारे बच्चे एक क्लास में बैठे हुए हैं और सामने पढ़ाई हो रही है और बच्चे उस चीज को पढ़ना चाहते हैं या नहीं पढ़ना चाहते हैं इस ये तभी संभव है जब आप अपनी पढ़ाई को उद्देश पूर बना सकेंगे आप ये बताएंगे कि आप जो पढ़ा रहे हैं वो बच्चों की लिए किस हद तक या कहां तक अच्छा है चरूरी है और उसका उद्देश क्या है उनके भवश्चे में ठीक है चलिए आते हैं सेकंड पैरा पर भूखा कुत्ता अपने माल अर्थ नहीं जुड़ा रहता तो किसी भी प्रकार की प्तिक्रिया नहीं होती इनका कहना है कि अगर वो कुत्ता बुलाया जा रहा है तो उस कुत्ते को लगता है कि कोई ना कोई मेरे लिए काम है या मैं मुझे कुछ खाने को मिलेगा उसको अर्थ अपना उत्देश ने द सिध्धान चिन पूराकार सिध्धान ग्यान का मांचित्र सिध्धान संभावना का सिध्धान संप्रयोजित यानि की संप्रयोजन विवहारवाद का सिध्धान और आखिर में जो मैं आपको बताया था उद्देश वाद या संकीत वाद भी कहते हैं इसको तो अगर सबसे जादा इसका जो नाम है वो तो ऐस आपने मैं स्टार्टिंग में मता दिया था कि छिन्न से संबंदित है। और यह प्रती कात्मक और अव्यक्त वाला यह जब से ज्यादा पूश yapmışता है। तो मैं बता दूँ आपको इतना तो पता ही होगा कि अब्यक्त क्या होता है अब्यक्त मतब जिसे आप दूसरों को नहीं दिखाना चाहते हैं अब्यक्त रखना चाहते हैं मालनीजे आप कोई पेपर दे रहे हैं एक्जाम दे रहे हैं और वो एक्जाम एक साल में पांच बार होता है तो कहीं न कहीं आपका जो इंट्रेस्ट है वो इस एक्जाम से कम होगा मालनीजे वीकली एक्जाम में इंट्रेस्ट कम आता है और जो हाफ यल्ली होते हैं और जो अप्रवार करते हैं उसमें इंड्हेस्टप्री जादा आता है। क्योंकि व्यक्ति अपने अधिगं को उने छोटे वैले exam में नहीं शो करना चाता है, जपकर बड़े वाले exam में आपने C अधिगम को पस्तुत करता है इसी लिए कहीं कहीं पर जब हम अपने अधिगम को व्यक्त नहीं करते तो यहाँ पर अभ्यक्त अधिगम आ जाता है अब टालमाज के प्रयोग की बात करते हैं, चूहों के समूहों पर इन्हों ने अप्रा प्रयोग किया था, चूहों के समूहों को दो भागों में बाटा गया, A ग्रुप और B ग्रुप तो आईए इसको प्रिक्चर के माद्धर से समझते हैं, एक ग्रुप के साथ क्या हुआ था, अब रखेगा, यहाँ पे ग्रुप ज्यादा इंप्रुटन्ट है, एक ग्रुप में क्या हुआ, चूहे को एक मेज में, मेज थेवरी भी कह सकते हैं इसको, और मेज को कहते हैं दम सद्धान्त ने, यहाँ पर टॉल में ने भी भूल भुलया का प्रियोग किया है, ठीक है, तो दोनों ने किया है, तो कभी भी आपको इस तरीके सी कोई कोश्चन मिलता है, भूल भुलया का प्रियोग किस ने किया, तो टॉल में आपका फर्स्ट वाइस होना चाहिए व रखा हुआ है और एक तरग चूहों का समूह है अब यह चूहों का समूह जब इसको यहां से इंट्री मिलती है तो यह जानता है इसको इसमेल आजाती है कि हाँ मेरे लिए खाना कहीं पर रखा हुआ है अब जब इनको खाने का उद्देश्य मिल जाता है तो ये अपने उद्देश की प्राप्ति के लिए जितना हो सकता है कम समय में अपने खाने को प्राप्त कर लेते हैं ठीक है, तो A ग्रूप अपने उद्देश को प्राप्ति करने के लिए जितनी जल्दी हो सकता है, अपने मेज को पार करके अपने खाने को खा लेता है, लेकिन दूसरे यानि की B ग्रूप में देखिए अंतर आया, यहां पे खाना नहीं है, सेम जो कंडिशन है लेकिन खाना अब जब यहां खाना ही नहीं है, तो चुहे उस मेज में जाकर इधर उधर भटकने के अलावा कोई काम नहीं करेंगे, माल लिजे उनको इस रास्ते से निकलना भी है, तो वो आराम से निकलेंगे, क्या जरूरत है इतनी स्पीड में इस भूलबलया से निकलने की, है ना, तो अगर जब उद्देश ही नहीं है, तो वो अपने अधिगम को क्यों व्यक्त करें, तो यहां पर अधिगम को व्यक्त नहीं किया जा रहा है, वो अपने अभ्यक्त रूप में बढ़ते चले जा रहा है, और अगर इसी भी ग्रूप में जो टालमेन नहीं है, उन्होंने क ऐसा का रिस्वांद दिखाया कि वो A से भी जल्दी वहाँ पर पहुँच गए, मतलब जो A ग्रुप ने समय लगाया था, A ग्रुप से भी जल्दी पहुच गए, क्योंकि पहली बार तो उनको भूल-भुलया का मतलब पता चल जा था, कि उनको आसे निकलना है, लेकिन जम उ गुलया को जल्दी जल्दी से पार करेंगे और हमें खाना मिल जाएगा, तो उन्होंने अपने अधिगम यहाँ पर व्यक्त कर दिया और वो अपने खाने तक A ग्रुप से भी जल्दी बहुच गए, तो अगर हम प्रियोग की बात करें, क्या हुआ इस प्रियोग में, सीख पूर्ता और उद्देश की पूर्ती में सहयक होते हैं, प्राणी संग्यानात्मक योगिताओं के सहारे सम्पूर मानसिक परिस्तिति का एक मानसिक मानचितर बना लेता है, इसलिए इसको मानसिक मानचितर का स इसे हमें पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, क्यों पढ़ना है, और इसका उद्देश क्या है, इस सारी चीजें वित्ती अपने मन में सेव कर लेता है, कौपी कर लेता है। कुछ संप्रत्य हैं इससे संबंधित, इसमें कहा है कि प्राणी सीखने की प्रक्रिया के दवरान उद्दीपकों के बीच परस पर अर्थिप संबंधों को इस्थाफित करता है, एकिकर्थ बनाम आन्विक टोलमैन ने एकिकर्थ विवहार पर ज्यादा मातों दिया है और यह उद्देश पूर होता है, इस्थान बनाम अनुक्रिया प्राणी निश्चित उद्दीपकों के प्रती निश्चित अनुक्रिया नहीं सीखता बलकि लक्ष प्राप्त करने के लिए उन स्थानों की खोज करता है जहां वस्तिमें होती है, ठीक है, उद्दीपकों से जो नि इस थानों की खोज किया आती है, जहां पर वस्तु मैं होती है, पुरसकार प्रत्याशा, अधिगम में पुरसकार देने पर विवहार देड़ हो जाता है, लुप्त अधिगम, लुप्त को आप अव्यक्त भी लिख सकते हैं, ठीक है? तो यहां पर अव्यक्त भी आ जाएगा, अधिगम होने पर यदि पुरस्कार नहीं मिलता है तो प्राणी इसका प्रदर्शन भी नहीं करता है चीक है माली जी कोई क्लास है और कहा जाता है दिखते हैं भाई कौन सबसे आ गया आएगा तो ज्यादा तर बच्चे उसने कोई खास इंटरेस्ट नहीं लेगे ठीक है मैं दस लोग की दोड़ हो रही थी मैं तेज पहुंच गया तो क्या कुछ उसका रिजल्ट उसका परिनाम उसने कोई पुरस्कार उसने कोई नाम होना चाहिए तभी तो हम उसको और अच्छे से निखार सकते हैं और अच्छे से स्थिर बना सकते हैं मजूद बना सकते हैं तो यहां पर आपका जो अव्यक्त अधिगम है फुशो हो रहा है तो इसी के साथ हमारा जो टॉल्मेंड का अधिगम सिध्धान्त है इसे मात्त होता है और आगे मिलते हैं आपसे नेक्स्ट अधिगम वाले सिध्धान्त में तब तक के लिए तमस्कार धन्यवाद जोड़े रहे यह सब्लाइम फ्लास से